नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग Jharkhand P G T that means post graduate teacher का जो एग्ज़ाम आज अट्ठारह August दो हज़ार तेईस को कंडक्ट करवाया गया था, उसके प्रश्नों को जानेंगे कि किस प्रकार का प्रश्न इसमें पूछा जा रहा है इस एग्ज़ाम में। तो दोस्तों जिन लोगों का एग्ज़ाम हो चुका है वो अपना आंसर मैच करें और जिन लोगों का एग्ज़ाम आने वाले दिनों में है वो सभी पैटर्न को समझे कि किस प्रकार का क्वेश्चन दोस्तों जे एस एस सी के द्वारा इस एग्ज़ाम में डाला जा रहा है paper वन के एग्ज़ाम में। जैसा कि दोस्तों लैब असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम हो रहा था उसमें भी मैंने मैक्सिमम जो है दिनों का एनालिसिस किया हुआ था, जिसमें काफ़ी भाइयों को बहनों को उसमें काफ़ी ज़्यादा लाभ पहुंचा था कि जो क्वेश्चन जो थे वो रिपीटेड, मतलब एक दूसरे से रिलेटेड क्वेश्चन जो थे, थे जो पूछे जा रहे थे। तो ये भी उम्मीद है इस वीडियो में कि आपको ज़्यादा कुछ हेल्प मिल जाएगी, क्योंकि आने वाले एग्ज़ाम में जो है दोस्तों वो रिपीटेड क्वेश्चन वो देखने को आपको मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों जानते हैं बिना किसी देरी के प्रश्नों को कि किस प्रकार का प्रश्न आज के एग्ज़ाम में पूछे गए थे। पहला प्रश्न ये है कि खून की कमी किसके कारण होता है। ये साइंस से रिलेटेड ये प्रश्न था जो कि पूछा गया था। तो दोस्तों जो हमारे शरीर में जो खून की कमी जो होती है ये आयरन, फॉलिक एसिड और विटामिन बी ट्वेल्व जैसे पोषक तत्वों की कमी के कारण जो है खून की कमी हो जाती है। तो ये ध्यान में रखें, ये प्रश्न पूछा गया था। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला प्रश्न जो कि ये हिंदी से प्रश्न था जो पूछा गया था कि आकाश का पर्यायवाची शब्द क्या होता है। तो इसके विभिन्न प्रकार के पर्यायवाची शब्द होते हैं, जैसे कि हो गया नभ, अनंत, अम्र, पुष्कर, शून्य, तारापथ, अंतरिक्ष, आसमान, फलक, व्योम, दिव, खगोल, गगन और अंबर। शायद ये अंबर ऑप्शन में था, तो यही इसका जो है दोस्तों करेक्ट आंसर होगा। तो जो ऑप्शन में आपको इनमें से जो भी दिखा होगा वही आपको करेक्ट आंसर होगा, जो कि आकाश का ये पर्यायवाची शब्द, ये सभी जो शब्द हैं ये पर्यायवाची शब्द हैं आकाश के। तो ये हिंदी से रिलेटेड प्रश्न था जो कि काफ़ी इजी प्रश्न ये देखने को मिल रहा है। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला प्रश्न जो है जो कि ये केमिस्ट्री से रिलेटेड प्रश्न है और ये क्लास टेंथ लेवल का ये प्रश्न है जो कि ये पूछा जा रहा है। तो दोस्तों ये क्लास टेंथ का जो केमिस्ट्री हो गया, फिजिक्स हो गया, उसको आप ध्यान से देख लें, क्योंकि जो लेंस है उसकी फोकस दूरी, इमेज कहाँ पर बन रही है, उससे जो प्रश्न जो है उसमें पूछे गए हैं, क्योंकि जो बंदा ये प्रश्न बताया है उसके द्वारा वैसे प्रश्न बताए गए हैं जो कि वो क्लियरली पता नहीं चल रहे थे, लेकिन वो पता चल रहा था कि, कि कौन कौन से टॉपिक से प्रश्न पूछा गया है। तो ये जो प्रश्न है कि बेकिंग सोडा का निर्माण कैसे होता है, ये प्रश्न पूछा गया था। तो इसका निर्माण अगर देखा जाए तो N A C L plus H two O plus C O two plus N H three को रिएक्शन करवाया जाता है। उसके बाद जो है दोस्तों N H four C L के बाद उसके बाद ये बेकिंग सोडा का निर्माण होता है, जिसका फॉर्मूला होता है N A H C O three, इसका फॉर्मूला होता है। तो ये ध्यान में रखें। तो दोस्तों और भी जितने भी रिएक्शंस हैं N C E R T book के वो आप एक बार देख लें, क्योंकि वहीं से आपको आने वाले जितने भी शिफ्ट के एग्ज़ाम हैं, आने वाले दिनों में जो एग्ज़ाम है विभिन्न विभिन्न पेपरों के, जो क्योंकि आज का जो एग्ज़ाम था वो हिस्ट्री का शायद एग्ज़ाम था, जो हिस्ट्री जिनका paper टू होगा उसका आज एग्ज़ाम था, तो उन लोगों के लिए थोड़ा ये साइंस का पोर्शन जो है दोस्तों वो थोड़ा हार्ड लगा होगा उन लोगों के लिए। बाकी जो साइंस स्ट्रीम के होंगे उन सभी के लिए तो आने वाले एग्ज़ाम में बल्ले बल्ले होने वाली है, तो वो ध्यान में रखें। हालांकि आप एक बार ज़रूर बुक वगैरह जो है पलट के देख लें, इन सभी से जो रिलेटेड जो प्रश्न और बन सकते हैं उसे आप ध्यान दें। अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हालांकि इससे रिलेटेड और भी चीज़ों को जान लेते हैं, जैसे कि और भी रिएक्शंस यहाँ पर दिए गए हैं। K C L plus H two S O four को रिएक्शन करवाया जाता है तो K H S O four plus H C L का निर्माण होता है। फिर K C L plus H two S O four का जो रिएक्शन करवाया जाता है greater than two hundred degree Celsius से, तो इसमें जो होता है K two S O four plus two H C L का निर्माण होता है। और भी ऐसे ही दिए गए हैं, तो इसको आप एक बार वीडियो को पॉज करके आप खुद पढ़ लें, क्योंकि आने वाला एग्जाम में हो सकता है इनमें से कहीं और भी प्रश्न डाले जाएंगे। इसमें अगर और देख लेते हैं कि Z N plus H C L का अगर रिएक्शन करवाया जाता है तो Z N C L two plus H two जो गैस है वो उड़ जाता है। इसमें ये सभी रिएक्शन है। और भी रिएक्शन है जैसे कि M G H C O three का whole two plus two H C L को अगर रिएक्शन करवाया जाए तो ये M G C L two plus H two O plus C O two gas का निर्माण होता है। और P B S plus H C L का निर्माण अगर रिएक्शन करवाया जाए तो ये P B C L two plus H two O का ये फॉर्मेशन होता है। और भी ये सभी जो रिएक्शंस दिए गए हैं इसे एक बार ध्यान से वीडियो को पॉज करके आप खुद देख लें, क्योंकि और भी प्रश्न हैं उन सभी को भी देखना है। इससे रिलेटेड और भी एक ऐसा प्रश्न बन सकता है दोस्तों कि जो केमिकल फॉर्मूला होता है, जो केमिकल कंपाउंड होते हैं उसका नाम या तो फिर दे दिया जाएगा, उसके बाद उसका फॉर्मूला पूछा जाएगा, तो उससे रिलेटेड भी प्रश्न अगर पूछे जाएंगे तो ये डाले हुए हैं, इसको भी आप एक बार वीडियो को पॉज करके पूरा देख लें। हालांकि कुछ कुछ मैं बता दे रहा हूँ कि ग्लूकोज का जो केमिकल फॉर्मूला होता है C six H twelve O six इसका केमिकल फार्मूला होता है। वाटर का एच टू होता है, सोडियम का एन ए होता है, और सल्फेट ग्रुप का जो होता है C A S O four इसका होता है। अल्कोहल का C two H six O होता है। जो साल्ट जो हम लोग खाते हैं, नमक जो खाते हैं, ये इसका फॉर्मूला होता है एन ए सी एल होता है। इथेनॉल का फॉर्मूला होता है C two H six O होता है। और भी जो दिए गए हैं जैसे कि एसिटिक एसिड का जो फॉर्मूला होता है दोस्तों C two H four O two इसका फॉर्मूला होता है। ब्यूटेन का formula C four H ten होता है। और भी यहाँ पर दिए गए जैसे कि सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला होता है H two S O four ये सभी आप एक बार इस वीडियो को पॉज करके देख लें, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे दिए गए हैं। अगर एक एक को मैं पढ़ने लगूँ तो फिर वो थोड़ा लंबा वीडियो चली जाएगी। हालांकि ये आपको पढ़ना चाहिए क्योंकि आपका एग्ज़ाम है, तो मैं ये डायरेक्शन दे रहा हूँ कि ऐसा ऐसा प्रश्न जो है आने वाले एग्ज़ाम में आपको देखने को मिल सकते हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला प्रश्न जो है, जो कि ये Jharkhand के जो तीरंदाजी खिलाड़ी से रिलेटेड एक प्रश्न जो पूछा गया था, जो कि हाल ही में शायद कुछ वो मेडल वगैरह जीती होंगी, तो उससे प्रश्न होगा जो कि आपको ऑप्शन में दिया गया होगा चार खिलाड़ियों का नाम, उसमें से आपको एक छांटना होगा। तो वो आप वो क्वेश्चन क्लियरिटी नहीं पता चलने के कारण मैं ये जितने भी तीरंदाजी के खिलाड़ी हैं Jharkhand से जो हैं उन सभी को मैंने इसमें दे दिया है। जिसमें से अगर देखा जाए जो कि दीपिका कुमारी से रिलेटेड काफ़ी बार जो है दोस्तों इसका प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है, और जो है आशा रानी होरो से भी प्रश्न पूछा गया है, और रीना कुमारी से रिलेटेड भी प्रश्न पूछा गया है, जो कि ये सभी खिलाड़ियाँ जो है Jharkhand के तीरंदाज खिलाड़ी से यहाँ हैं। ये सभी और भी हैं जैसे कि कोमालिका बरी, झानो हांसदा, राहुल बनर्जी, भाग्यवती, नमिता कुमारी, मजूदा सोय, लक्ष्मी हेम्ब्रम, दीप्ति कुमारी, सीमा वर्मा, रिमिल बेरुली और अकानो दास, जयंत तालुकदार, मधुमिता कुमारी, मंगल चम चांपिया, ये सभी जो हैं दोस्तों हमारे Jharkhand के तीरंदाजी खिलाड़ी से ये रिलेटेड हैं। तो आप एक बार Jharkhand के जो करंट अफेयर्स जो हैं, जो खेल के खिलाड़ी हैं, जो हाल फिलहाल में जो पदक जीते हैं, उनसे रिलेटेड आप कुछ पढ़ लें ताकि आपको और भी जो अगर हो सके, क्योंकि इसी पैटर्न में हो आने वाले एग्जाम में आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला जो प्रश्न है, जो कि ये हिंदी से रिलेटेड ये प्रश्न है, जो कि रोग का विलोम शब्द पूछा गया था कि रोग का विलोम शब्द क्या होगा। तो इसमें ऑप्शन दिया गया था निरोग, या फिर इसमें ये अस्वस्थ नहीं होगा, ये स्वस्थ होगा। जो स्वस्थ ऑप्शन दिया गया था तो वही इसका करेक्ट आंसर होगा। रोग का विलोम शब्द या तो निरोग होगा या फिर स्वस्थ होगा, तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा। हालांकि हिंदी में और भी प्रश्न पूछे गए थे, जैसे कि तत्पुरुष समास, समास से रिलेटेड प्रश्न पूछे गए थे, ये सभी चीज़ें। हालांकि दोस्तों जो मैंने लैब असिस्टेंट और PGT का जो दस मॉडल सेट करवाया हुआ है, जो कि इस चैनल में आपको मिल जाएगा, अगर आप खोजोगे इस चैनल के विजिट करोगे तो वहाँ पर आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगा जहाँ पर लैब असिस्टेंट एंड PGT के दस मॉडल सेट करवाए गए हैं, जहाँ से आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। जो paper वन का जो paper है उसको आप ईज़िली क्वालिफाई कर सकते हो अगर वो पूरा वीडियो अगर आप देख लिए, या फिर जो पीडीएफ उसका है वो Telegram ग्रुप में आपको मिल जाएगा, वहाँ पर आप डाउनलोड करके उसको एक दो बार एटलीस्ट रीड करके आप जाएं, ताकि आपको अच्छे से एग्ज़ाम मतलब क्लियर कर पाएँ।
अब नेक्स्ट जानते हैं अगला जो प्रश्न है जो कि गणित में समचतुर्भुज रोम्बस से प्रश्न पूछा गया था। इसमें कुछ दिया गया होगा कि डायगोनल दिया गया होगा या फिर साइड दिया गया दिया गया होगा, उसके बाद आपको एरिया निकालने के लिए पूछा गया होगा। तो इससे रिलेटेड मतलब प्रश्न पूछा गया है जो कि ये गणित से रिलेटेड ये प्रश्न है। चलिए जानते हैं रोम्बस का जो एरिया जो होता है दोस्तों, ये D one into D two by two इसका एरिया होता है। मतलब डी वन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, डायगोनल फर्स्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है, और डी टू जो है दोस्तों ये डायगोनल सेकंड को रिप्रेजेंट कर रहा है। और अगर डायगोनल सेकंड को निकालना हो तो इसका फॉर्मूला होता है root over four A square minus D one का स्क्वायर, मतलब डायगोनल वन का स्क्वायर। और डायगोनल फर्स्ट को निकालना है तो root over four A, A मतलब जो साइड यहाँ पर है एक साइड उसको ए रिप्रेजेंट किया जा रहा है, तो four A square minus D two का होल स्क्वायर, ये जो है इसमें डायगोनल वन आपको मिल जाएगा। तो इसी तरह से अगर ये फॉर्मूला अगर जिनको जिनको पता होगा वो ये क्वेश्चन तो इजीली किए होंगे, और जिनको नहीं पता होगा वो तो गलत मार के आए होंगे या तो फिर क्वेश्चन को स्किप कर दिए होंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों जो कि ये रीजनिंग से प्रश्न पूछा गया था। इसमें ये प्रश्न था कि एक लड़की जो है एक फ़ोटो की ओर या तो फिर एक कैंडिडेट की ओर इशारा करके कहती है कि उसकी माँ की एकलौती बेटी, जो मतलब क्या बोलती है कि उसकी माँ की एकलौती बेटी मेरी माँ है। अब उस लड़की का उससे क्या रिश्ता है जिसको वो इंडिकेट कर रही है, तो वो ऑब्वियसली वो उसकी माँ ही होगी, क्योंकि जो उसकी माँ की उसकी माँ की एकलौती बेटी मेरी माँ है। ये क्वेश्चन को ध्यान से समझे कि जो जो उसको इंडिकेट जिसको इंडिकेट कर रही उसी को बोल रही कि उसकी माँ की एकलौती बेटी है जो वही कैंडिडेट है जो कि इसकी माँ है, तो उसकी एक इसके उसके साथ क्या रिलेशन होगा, माँ होगा, तो ये इसका माँ करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न जो है दोस्तों, ये Jharkhand के आंदोलन से ये प्रश्न पूछा गया था। तो ये ध्यान में रखें, Jharkhand में जितने भी आंदोलन हुए हैं उन सभी आंदोलनों का ईयर और वो किनके द्वारा नेतृत्व किया गया था और किनके द्वारा उस आंदोलन को दमन किया गया था, उसे आप एक बार ध्यान में देख लें। हालांकि मैं इस स्लाइड में मैं ये डाला हूँ, तो वो आप एक बार इस स्लाइड को, इस पी डी एफ को आप ज़रूर पढ़ें और एग्ज़ाम में देख मतलब एग्ज़ाम देने के लिए जाएं। इसमें क्या पूछा गया है कि टाना भगत आंदोलन कब हुआ था। तो दोस्तों ये जो आंदोलन जो हुआ था ये जतरा भगत के नेतृत्व में इस आंदोलन को किया गया था और ये आंदोलन इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में गुमला में इसका जो है गुमला में इस आंदोलन को किया गया था जतरा भगत के द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर अगर देखा जाए तो ये उन्नीस सौ चौदह ईस्वी होगा, जो कि आपको ऑप्शन में देखने को मिला होगा। अब और भी जो आंदोलन जो हमारे Jharkhand राज्य में हुए थे उन सभी को भी देख लेते हैं। यहाँ पर दिया गया है ढाल विद्रोह जो हुआ था, जो कि ढालभूम में हुआ था, इसकी अवधि जो थी सत्रह सौ सड़सठ से लेकर सत्रह सौ सतहत्तर तक इसकी अवधि थी और इसके नेतृत्वकर्ता जो थे ये जगन्नाथ ढाल जी इसके नेतृत्वकर्ता थे। और दमनकर्ता अगर देखा जाए मतलब जो इस विद्रोह को दबाया था ये थे लेफ्टिनेंट रूक और के मार्गन जी के द्वारा इस विद्रोह को दबाया गया था। अगला है चुआड़ विद्रोह जो कि सिंहभूम क्षेत्र में हुआ था और इस विद्रोह की जो अवधि थी ये सत्रह सौ उनहत्तर से लेकर अठारह सौ पाँच ईस्वी तक चुआर विद्रोह चला था, जो कि ये रघुनाथ महतो और श्याम गंजम जी के द्वारा इस विद्रोह का नेतृत्व प्रदान किया गया था और इसको दबाया गया था लेफ्टिनेंट गुडियार और मैं क्राफर्ड जी के द्वारा इसको दबाया गया था। अगला जो विद्रोह है दोस्तों जो कि चेरो विद्रोह है और ये पलामू में हुआ था, सत्रह सौ सत्तर से लेकर अठारह सौ अठारह ईस्वी तक इस विद्रोह चला था। और ये प्रश्न पूछा गया है दोस्तों, जो Jharkhand के पिछले एग्जाम हुए होंगे उसमें प्रश्न ये पूछा गया था। और इसके जो नेतृत्वकर्ता हैं ये चित्रजीत राय और जयनाथ सिंह जी के द्वारा नेतृत्व प्रदान किया गया था चेरो विद्रोह का और इसको दबाया गया था जे कैप्टन जैकब केमक जी के द्वारा इसको दबाया गया था। अगला है भोक्ता विद्रोह जो कि पलामू में हुआ था और ये सत्रह सौ सत्तर से सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी के बीच हुआ था। इसके नेतृत्वकर्ता जयनाथ सिंह थे और इसको दबाया गया था कैप्टन जैकब केमक जी के द्वारा दबाया गया था। और भी विद्रोह हैं दोस्तों, इन सभी को आप एक बार वीडियो को पॉज करके पढ़ लें, रट लें, याद कर लें जैसे भी हो, क्योंकि आने वाला एग्जाम में आपको यहीं से प्रश्न देखने को मिलेंगे। हालांकि मैं एनालिसिस करूंगा ही तो उसमें भी आप देख सकते हो कि आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। और भी जैसे यहाँ विद्रोह दिए गए हैं, कोल विद्रोह जो कि हजारीबाग क्षेत्र में हुआ था, अठारह सौ इकतीस से लेकर अठारह सौ बत्तीस के बीच में ये विद्रोह चला था। भूमिज विद्रोह वाड़भूम क्षेत्र में हुआ था, गंगा नारायण जी के द्वारा नेतृत्व किया गया था। संथाल विद्रोह सिंधु कानू जी के द्वारा नेतृत्व किया गया था और ये अठारह सौ पचपन से अठारह सौ छप्पन के बीच ये चला था। तो ये ध्यान में रखें। और हमको इस हम लोग को इस एग्जाम में क्या पूछा गया था कि ताना भगत आंदोलन कब हुआ था, तो ये उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में हुआ था। जतरा भगत के नेतृत्व में इस आंदोलन को नेतृत्व प्रदान किया गया था। तो ये जितने भी आस्ट्रिक्स दिए गए हैं ये सभी प्रश्न पूछे जा चुके हैं, तो इसे इस चार्ट को आप एक बार, दो बार, तीन बार ज़रूर पढ़ें एग्जाम से पहले। अब नेक्स्ट जानते हैं दोस्तों अगला प्रश्न क्या है कि बिरसा कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना ये कब हुई थी, ऐसा प्रश्न पूछा गया था। तो इसकी स्थापना दोस्तों ये छब्बीस जून उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी को बिरसा कृषि विश्वविद्यालय जो कि रांची में सिचुएटेड है, इसकी स्थापना छब्बीस जून उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी को हुई थी और ये प्रश्न पूछा गया था। अब नेक्स्ट जान लेते हैं और भी जितने हमारे Jharkhand में यूनिवर्सिटीज़ हैं उन सभी को जानना काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आने वाला एग्ज़ाम में देखने को मिल सकता है उससे रिलेटेड प्रश्न। तो चलिए जानते हैं, जैसे कि रांची विश्वविद्यालय हो गया, ये रांची में सिचुएटेड है और इसकी स्थापना बारह जुलाई उन्नीस सौ साठ ईस्वी को किया गया था। बिरसा कृषि विद्यालय रांची में है।
छब्बीस जून उन्नीस सौ इक्यासी में इसकी स्थापना की गई थी और ये प्रश्न यही प्रश्न पूछा गया है। सिंधु कान्हू मुर्मू विश्वविद्यालय जो कि दुमका में सिचुएटेड है, इसकी स्थापना दस जनवरी उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। विनोबा भावे विश्वविद्यालय जो कि हजारीबाग में सिचुएटेड है, इसकी स्थापना सत्रह सितंबर उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में किया गया था। केंद्रीय विश्वविद्यालय जो कि ब्राम्बे रांची में सिचुएटेड है, इसकी स्थापना एक मार्च दो हज़ार नौ को किया गया था। नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय जो कि मेदिनीनगर पलामू में सिचुएटेड है और इसकी स्थापना सत्रह जनवरी दो हज़ार नौ को इसकी स्थापना की गई थी। और दोस्तों कोल्हान विश्वविद्यालय जो कि चाईबासा पश्चिमी सिंहभूम में सिचुएटेड है, इसकी स्थापना तेरह August दो हज़ार नौ को की गई थी। दोस्तों एक बात बता दें कि नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय से ही मैंने बीएड किया हुआ है, वहाँ के जो उसके अंतर्गत जीएलए कॉलेज आता है वहाँ से मैंने बीएड किया हुआ था। तो ये और भी विश्वविद्यालय यहाँ पर दिए गए हैं, उसे आप एक बार ध्यान में रखें और ये जो ईयर वगैरह जो है ये इसको रट लें, याद कर लें जैसे भी हो, ताकि आने वाला एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछ ले तो आपसे वो क्वेश्चन स्किप ना हो, छोड़े ना। और भी विश्वविद्यालय जैसे कि Jharkhand तकनीकी विश्वविद्यालय जो रांची में सिचुएटेड है, इसकी स्थापना दो हज़ार ग्यारह में की गई थी। और जो नया नया अभी विश्वविद्यालय बना था जैसे कि डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय, ये रांची में सिचुएटेड है और इसकी स्थापना ग्यारह अप्रैल दो हज़ार सत्रह को किया गया था। विनोद बिहारी महतो कोयलांचल विश्वविद्यालय ये भी नया नया बना है जो कि धनबाद में ये सिचुएटेड है और इसकी स्थापना तेरह नवंबर दो हज़ार सत्रह को किया गया था। Jharkhand राज्य खुला विश्वविद्यालय ओपन यूनिवर्सिटी जो कि रांची में सिचुएटेड है, इसकी स्थापना हाल फिलहाल में तेईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस में किया गया था। और पंडित रघुनाथ मुर्मू जनजातीय विश्वविद्यालय जो कि जमशेदपुर में सिचुएटेड है, इसकी स्थापना दो हज़ार बाईस में की गई थी। Birla Institute of Technology that means B I T Mesra जो है ये जो कि रांची में सिचुएटेड है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में किया गया था। तो ये रहा दोस्तों हमारे Jharkhand में जितने भी यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय हैं उन सभी को मैंने ये डिस्कस कर दिया कि वो कहाँ पर सिचुएटेड है और कब उसकी स्थापना की गई थी। अब मुझे नहीं लगता है कि इसके अगेंस्ट मतलब इसके अलावा कोई प्रश्न यहाँ से पूछे जाएंगे। तो इन सभी को आप एक बार रट लें, याद कर लें जैसे भी हो। इस पीडीएफ को एक दो बार ज़रूर पढ़ें, आपको इसकी पीडीएफ जो है दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, वहाँ पर आप जुड़ जाएं। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न जो पूछा गया था, आयत की लंबाई और चौड़ाई दी गई थी जिसमें से विकर्ण निकालना था, वैसा प्रश्न यहाँ पर पूछा गया था। तो इसका अगर फॉर्मूला आपको अगर पता होगा तो आप इजीली आप निकाल सकते थे। लंबाई चौड़ाई अगर दी गई होगी तो उसको उसका विकर्ण भी इजीली आपको मिल जाएगा, जो कि root over L square plus W square, मतलब लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर करने से वो आपको डायगोनल मिल जाएगा। और इसका एरिया अगर देखा जाए तो लंबाई गुने चौड़ाई इसकी एरिया होती है, और इसका परिमाप अगर देखा जाए तो टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई इसकी परिमाप होती है। हालांकि ये काफ़ी इजी क्वेश्चन अगर देखा जाए, मतलब नाइन टेंथ लेवल का क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, उससे भी कम लेवल का क्वेश्चन अगर देखा जाए तो इसमें डाला गया है। और भी देख लेते हैं स्क्वायर का, जैसे कि स्क्वायर का एरिया जो होता है दोस्तों, ए स्क्वायर मतलब साइड का स्क्वायर होता है, पेरीमीटर फोर ए होता है और इसका डायगोनल होता है रूट टू ए इसका डायगोनल होता है। अगला प्रश्न जो है दोस्तों, ये कोडिंग डिकोडिंग से दो या तीन प्रश्न पूछे गए थे और भी सिलोगिज्म से प्रश्न पूछे गए थे और हिंदी के जो पैराग्राफ दिए गए थे उन सभी से रिलेटेड भी प्रश्न देखने को मिला था। हालांकि जितना क्वेश्चन मुझे प्राप्त हुआ, जो मतलब जो एग्ज़ाम दे के आता है दोस्तों, वो मैक्सिमम जो है क्वेश्चन ज़्यादा याद नहीं रख पाता है, क्योंकि उसके दिमाग में एक टेंशन रहती है कि एग्ज़ाम क्वालिफाई हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, ये वगैरह वगैरह की टेंशन, जिसके कारण कैंडिडेट को ज़्यादा क्वेश्चन नहीं याद रहता है। तो जितना क्वेश्चन उसके दिमाग में था वो मैंने इसमें बता दिया। हालांकि आपको पैटर्न पता चल गया होगा कि किस प्रकार का क्वेश्चन जो है दोस्तों इसमें पूछा गया है। तो दोस्तों इस चैनल में आपको बहुत कुछ आपको Jharkhand से रिलेटेड आपको वीडियो मिलेंगे, तो आप उसको ज़रूर देखें। जैसे कि lab assistant and P G T का मैंने दस मॉडल सेट करवाया हुआ है, जो कि काफ़ी हेल्पफुल है। जो लैब असिस्टेंट के एग्ज़ाम दे चुके हैं उन सभी के द्वारा भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिला। और आप PGT का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आप ज़रूर से ज़रूर दस घंटा टाइम मिला के निकाल के आप इसको देख लें और इसका पीडीएफ जो Telegram ग्रुप में आपको मिल जाएगा वहाँ से आप डाउनलोड करके आप उसको एक दो बार ज़रूर रीड करके जाएं। इसके अलावा दोस्तों Jharkhand जीके जीएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को इसमें मैंने करवाया हुआ है, जो कि अगर कोई भी क्वेश्चन रहता है उसको मैंने पूरे डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है कि उससे रिलेटेड और क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं, वैसा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जैसा कि आपको पिछले स्लाइड में आप देखे हैं। इसके अलावा दोस्तों जैसे से सी जी एल उत्पाद सिपाही का जो वैकेंसी आया हुआ उसके भी कुछ मॉडल सेट यहाँ पर आपको मिलेंगे और वीकली करंट अफेयर जो कि ये प्रत्येक वीक को यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, सैटरडे या फिर संडे। हालांकि आज फ्राइडे है, कल संडे को आपको मॉर्निंग में ही इसका वीकली करंट अफेयर मिल जाएगा। तो दोस्तों thank you दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के बीच। और जो लोग इस चैनल में नए हैं, जो लोग नए देख रहे हैं दोस्तों, वो उन सब से रिक्वेस्ट है कि आप ज़रूर से ज़रूर इस चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको रेगुलर अपडेट इस चैनल के थ्रू मिलती रहे। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक बने रहें, पढ़ते रहें, खुश रहें। Thank you दोस्तों।